जय गुरुजी संगत जी, guruji today blessings channel पर आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले गुरुजी की ब्लेसिंग्स और सत्संग संगत जी आप तक पहुंचते रहें। संगत जी, अगर आप इंडिया या इंडिया से बाहर दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं और गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग अपलोड करवाना चाहते हैं, पूरी दुनिया की संगत के सामने शेयर करना चाहते हैं, तो संगत जी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे व्हाट्सअप नंबर और हमारे मोबाइल नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं या अपना सत्संग वॉइस मैसेज के रूप में रिकॉर्ड करके हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमें भेज सकते हैं ताकि हम गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर आपका प्यारा सा सत्संग अपलोड कर सकें। जय गुरुजी। संगत जी, आज का सत्संग ना गुरुजी का बहुत प्यारा और क्यूट सा सत्संग है कि पता है, गुरुजी से ना, गुरुजी हमेशा कहते हैं रब को ना कभी डरना नहीं चाहिए, रब नाल प्यार करो, रब तो प्यार करने वास्ते हैगा। हमेशा प्यार करो गुरुजी को, बहुत प्यार करो, गुरु से कभी नहीं डरो। गुरुजी हमेशा कहते हैं ना, डरदे क्यों मेरे को, गुरु जी तो हमेशा प्यार से भरे हुए संगत जी, प्यार करो गुरु जी को। आज का सत्संग भी ऐसे ही सत्संग है संगत जी। एक आंटी फ्रेंडशिप डे और गुरु जी ने उनको कैसे सुंदर तरीके से अपना दोस्त बनाया। It's a beautiful satsang and beautiful journey. और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया गुरु जी की बहुत प्यारी बिटिया, बहुत ब्लेस बिटिया है माही आंटी, दिल्ली से। हाँ जी, दिल्ली से माही आंटी जी ने अपना सत्संग ये प्यारा सा गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर शेयर किया है। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन। आज गुरुजी की प्यारी संगत को मेरा एक सत्संग है। मैं इसमें अपने बारे में बहुत ही कम, पर गुरुजी के मेरे ऊपर किए गए सभी उपकारों या फिर उनका तो अनंतम शुक्राना है मेरे पे, जो भी मैं हूँ आज। मेरे ऊपर 2-2.5 साल से मैं काफ़ी ही शारीरिक रूप से बीमार या फिर अपने आप ही मैं अपने कुछ भी काम नहीं कर पाती थी ज़्यादा अच्छे से। बैठने उठने में भी मुझे नहीं बनता था, तो किसी की मदद लेनी पड़ती थी या जो भी है। हमारे घर में गुरुजी को 2-2.5 साल से मेरी मम्मी मानना शुरू कर दिया था। वो जाती थी गुरुजी के सत्संग में, बड़े मंदिर और काफ़ी जगह भी। पर मैंने गुरुजी के आश्रम में पहली बार मैं बड़े मंदिर अप्रैल में गई थी, लास्ट अप्रैल और मार्च, I don't remember it correctly. और वो भी मैं इसलिए गई थी क्योंकि मेरी हालत उस दिन इतनी ख़राब थी, मैं पेपर दे के आई थी अपना, कि बस मुझे लग रहा था कि मेरे शरीर से प्राण निकल जाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता, पर इतना दर्द नहीं सहा जा रहा मुझसे। तो मेरा तो बिल्कुल भी जाने का मन नहीं था कि मुझे नहीं जाना नहीं जाना। तब भी मेरी मम्मी उस दिन पता नहीं कैसे भी लेके गई, या फिर उस दिन गुरुजी ने खुद ही मुझे बुलाया होगा तभी ऐसा हो सकता है। जैसा कि सभी कहते हैं कि उनके दर पे वो जब तक ना चाहें हम पहुंच ही नहीं सकते, तो ये बात मैं खुद मानूंगी। अब तो मैं उनके सत्संग के बारे में बताऊंगी। अब जाके मैं अपने से बैठ उठ सकती हूँ, मैं 6 से 8 घंटे तक खुद से बैठ उठ सकती हूँ या कहीं आ जा सकती हूँ इतने देर तक के लिए, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा मेरे लिए हेल्पफुल है। और बाकी जो भी है सब गुरुजी संभाल ही रहे हैं, बाकी बचा कुचा भी गुरुजी देख लेंगे मेरा। तो मैं तो अभी 10th class में थी, तो बोर्ड का एग्ज़ाम चल रहा था, तो उसमें तो पूरा पूरा मेरा साथ गुरुजी ने साथ दिया है, निभाया है, सब गुरुजी की वजह से ही हुआ है। और मैं 10th में पास हो गई और 11th अब मेरी शुरू हो गई है, तो जैसा जो चाहिए था वो सब हो ही गया। 10th में भी अच्छे नंबर आ गए, सब गुरुजी की देना है, मेहर है उन्हीं की। तो मैं गुरुजी का बताना चाहूँगी, 10th में जब मैं बोर्ड के पेपर दे रही थी तो जब भी ज़्यादा मुझे डर लगता था या लगता था कि मैं नहीं दे पाऊँगी पेपर, मैं बैठ ही नहीं पाऊँगी उतनी देर तक, 2 साढ़े 2 घंटे तक का पेपर था, तो हमेशा मुझे 1-2 बारी तो बटरफ्लाइज़ दिखी हैं, वो भी इतनी सुंदर इतनी सुंदर मेरे आसपास से जाके चली जाती थी, वो कहाँ दिखती ही नहीं थी फिर, पर इतनी सुंदर थी कि उनको देखने के लिए बस एक छोटे बच्चे की तरह मैं भी बिहेव करने लग जाती थी, उसके आगे पीछे घूमने लग जाना, मतलब देखना उसको मुड़ मुड़ के, तो बहुत ही अच्छा था वो। फिर उसके बाद सभी पेपर सब कुछ सब अच्छा से गया। अभी मैं अपने हाल फिलहाल के सत्संग बताती हूँ। अभी 1-2 दिन पहले ही फ्रेंडशिप डे गया था, तो मैं तो गुरुजी से उस दिन काफ़ी अरदास की, गुरुजी मेरे को भी हाँ एक दोस्त चाहिए, अच्छा दोस्त चाहिए जो बस नाम का ना रहे दोस्त, क्योंकि आजकल तो हम सबको पता है कि नाम के रिश्ते तो हमें बहुत ही मिलते हैं, पर जो वाकई काम आए ऐसा नहीं हो पाता ज़्यादा जल्दी। तो मुझे अच्छा दोस्त चाहिए गुरुजी, बहुत ही अच्छा दोस्त चाहिए। तो उस दिन शायद से मैंने बहुत दिन पहले ही, 2-3 दिन पहले ही अपने स्वरूप के लिए भी ऑर्डर तो नहीं, बात की थी संगत जी से, सत्संग में के द्वारा पता चला तो मैंने बात की थी कि मुझे गुरुजी का स्वरूप चाहिए था। तो फिर वो भी पता चला कि शायद आज शाम या कल तक आ जाना था उस दिन। तो मेरे को तो बहुत ही वो लगा, मुझे लगा गुरुजी अब आप ही बताओ, मेरे को कोई दोस्त नहीं है, मैं क्या करूँ, ऐसे कब तक चलते रहेगा सब कुछ।
अकेले रहना, अकेले सब कुछ करना। तो अगर आप हो मेरे साथ या रहे हो मेरे साथ कर रहे हो तो फिर मुझे बताओ। तो अगले दिन आप विश्वास नहीं करेंगे संगत जी, अगले दिन मुझे 2-3 बजे तक आ गया था जो मुझे मैंने मंगवाया था स्वरूप, और स्वरूप मुझे वो वाला मिल गया था गुरुजी का जो मुझे बहुत दिनों से चाहिए था, 2-4 महीने से मुझे चाहिए था। वो बड़े मंदिर में भी लगा हुआ है जिसमें हमारे प्यारे गुरुजी का तीनों चेहरे दिखते हैं, वो वाला मुझे स्वरूप चाहिए था। गुरुजी ने मेहर है बस कि मुझे उसका स्वरूप भी मिल गया। वो भी काफ़ी बड़ा स्वरूप है, वो काफ़ी सुंदर है, बस नज़रें नहीं हट रही मेरी तो गुरुजी से। और उसके बाद मुझे एक ब्रेसलेट मिला, कीचेन मिला था, और भी कुछ चीज़ें थीं, पर ब्रेसलेट को थोड़ी देर पहनने के बाद मैं कहीं गई हुई थी, तो फिर मैं थोड़ी देर बाद ध्यान गया, फिर उनको गुरुजी से किया वो सवाल मिल गया अपना जवाब एक दिन पहले जो मैंने किया था कि गुरुजी मेरे साथ कौन दोस्त रहेगा, कौन, जैसे हम लोग देते ही हैं एक दूसरे को फ्रेंडशिप बैंड, कहाँ से क्या होगा मेरा भी। तो वो हाथ में देख के मैंने देखा ब्रेसलेट की, देखा गुरुजी ने जवाब दे दिया मेरे को कि तेरे को दोस्त बनाना है तो तू मेरे नाल दोस्ती कर, मेरे नाल तू रह, दोस्त मुझे बना। और फिर ये मैंने अपनी मम्मी को भी बताया तो मेरी मम्मी ने भी माना कि हाँ सही बात है एकदम ही ये। और जो मुझे कीचेन पे स्वरूप थे गुरुजी के दो, वो मैंने सुबह ही वो स्वरूप देखा था और उसमें लिखा था कि तू खुश रहा कर, ऐश कर, टेंशन ना लिया कर, और वही स्वरूप उस पर भी था। इतना अच्छा था वो कि बस गुरुजी दा अनंतम शुक्राना ही है सब। और जिस स्वरूप की मैं बात कर रही हूँ जिसमें गुरुजी के 3 मुख हैं, उसके आप उसमें भी एक चीज़ मैंने देखी कि गुरुजी के सर के पीछे एकदम पीली कलर की रोशनी है, एकदम सूरज का तेज है वो। तो ये तेज मैंने संगत जी 2-3 दिन से, मैं इसके आने से पहले से, 2-4 दिन से पहले से ही जब भी मैं मंत्र जाप या ध्यान करती थी गुरुजी का, तो मुझे इतना ही तेज दिखता था, ऐसे सूरज से भी ज़्यादा तेज हो, इसी ऐसा ही था वो भी कि आंख बंद भी होती थी मेरी तो भी मेरे को लगता था कितना तेज है, कितना तेज है। जबकि आप खुद ही बताइए आंख बंद करके हमें दिखता है, पर तब भी आंख बंद करने के बाद भी इतना लग रहा था मुझे कितना ज़्यादा तेज है, मुझसे सहन ही नहीं होता था। फिर मैं आँख खोल लेती थी और वैसा ही तेज वही प्रकाश गुरु जी के सर के पीछे से मैंने देखा उस स्वरूप में। तो बस ये गुरु जी ने ब्लेसिंग ही दी है मुझे अपनी, और ये कुछ भी नहीं हो सकता। और दूसरे लोग कह सकते हैं सब मेरे को ही कोइंसिडेंट है और कुछ नहीं है, पर नहीं, गुरु जी जो भी करवाते हैं कुछ भी कोइंसिडेंट नहीं होता, बस वो हमारे ऊपर होता है कि हम कैसे समझते हैं इसे। और जितना हमारा ज़्यादा विश्वास रहता है गुरु जी पे, उतने अच्छे से हमें वो चीज़ें भी समझ आती हैं।
इसके अलावा 27 जुलाई को मेरा एक्सीडेंट भी हुआ था कार से। मैं साइकिलिंग कर रही थी तो मुझे लग गई थी, पर आप मानेंगे नहीं संगत जी, वो एक्सीडेंट मतलब काफ़ी बुरा हुआ था, पर तब भी पता नहीं कैसे मुझे चोट जितनी लगनी चाहिए थी उतनी नहीं लगी। उसके बाद भी मैं अपने आप खुद से साइकिल चला के वापस आ गई। मुझे इतना लगा भी नहीं, बस मेरे पैर पे थोड़ी बहुत मुझे दर्द हो रहा था, पर इतना नहीं समझ आया। और पर जितना वो एक्सीडेंट हुआ था, मेरी हड्डियाँ वड्डियाँ टूट जानी थी, कुछ भी हो सकता था, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। बस गुरुजी ने ही बचाया मुझे उस दिन तो कैसे भी करके। और फिर अगले दिन उसी दिन आके तो हमें कहीं जाना था, तो फिर मुझे जाना पड़ा। फिर अगले दिन मेरा काफ़ी मन था जाने का बड़े मंदिर। 1-1.5 महीने हो गए थे मुझे नहीं गए हुए बड़े मंदिर। तो फिर जैसे भी जो भी हुआ, फिर मेरे को लास्ट में सोच रही थी मैं जाऊँ नहीं जाऊँ क्या करूँ। फिर लास्ट में मुझे मैसेज मिला कि गुरुजी के बड़े मंदिर के टाइमिंग का कब से कब तक क्या खुला रहता है। तब तो ऐसा लगा कि बस गुरुजी ने कह दिया कि देख ले, टाइम है तेरे पास, सब कुछ है, बस तू आ जा आज। और फिर मैं गई भी, पता नहीं कैसे मुझे ज़्यादा मतलब उस दिन और ज़्यादा ही चलना पड़ गया, कहीं कहीं पे सेवा या कुछ नहीं मिली थी, गाड़ी या नहीं मिल रही थी, तो मैं चल के मैं भी गई थोड़ी देर तक, पर तब भी मैं आई गई, सब किया मैंने। और फिर पर वहाँ से लौटते समय मुझे इतना फ़र्क लगा अपने पैर में कि मैं कम से कम फिर उसके बाद चल पा रही थी अपने से। जो मुझे इतनी दिक्कत हो रही थी चलने में और मेरे पैर में चोट थी, इतनी ठीक हो गई कि मैं चल पा रही थी, उठ बैठ पाने लग गई थी। और उसके अगले दिन तक वो चोट एकदम ही कोई नामो निशान ही नहीं बचा संगत जी। तो फिर ऐसे ही है हमारे गुरुजी, हमारे को चोट लगने से पहले ही वो हमारी दवा का इंतज़ाम भी कर देते हैं। मेरे को तो यही समझ आया इस चीज़ से। और इसके बाद ये भी कुछ दिन पहले की ही बात है कि ध्यान लगाते समय मेरे को एक आँख दिखी, उसके अंदर की जो हमारी बॉल जैसी होती है वो ब्लू कलर की दिखी मुझे पूरी, और उसके अंदर, उसके भी और अंदर पता नहीं कैसे मैं देख रही थी, दिखा मुझे तो उसके अंदर ही पूरा ब्लू ब्लू ब्लू, वो भी ब्लू बहुत ही सुंदर था, एकदम जैसे मैजिकल ब्लू हो, पता नहीं रंग कैसे डिस्क्राइब करूँ मुझे पता ही नहीं है। उसमें ऐसी शाइन थी, कुछ अलग ही था। पर जैसे थोड़ी देर बाद अपने आप मेरा ध्यान टूट गया तो मुझे समझ नहीं आया क्या देखा मैंने। फिर मैंने गुरु जी से सवाल किए, गुरु जी क्या दिखाया आज आपने, क्या था, कैसी आँख, किसकी आँख थी, ये ब्लू लाइट कैसी थी। तो फिर उसके 10-15 मिनट बाद ही हमने गुरुजी के मंत्र जाप ये सब चला रखे थे, तो स्क्रीन पे मैंने देखा कि शिव जी के पीछे वैसी ही ब्लू लाइट थी, वो उनके सर के पीछे ऐसी सर्कल में घूम रही थी, बन रही थी। फिर जैसे मैंने देखा थोड़ी देर बाद वो हट गई अपने आप ही। तो फिर मेरे को ये तो गुरुजी का ही इशारा है कि वो और कुछ नहीं था, बस गुरुजी की ही ब्लेसिंग थी मेरे ऊपर। और ये मुझे कभी भी सत्संग करने का मन तो मेरा काफ़ी दिनों से था, पर कभी भी मैं हिम्मत नहीं इकट्ठा कर पाई। मुझे लगता था कि अभी मेरी इतनी उम्र नहीं है या फिर मैं इतने ज़्यादा जुड़ी नहीं हूँ गुरुजी से इतने समय तक कि मैं कर पाऊँगी।